नमस्कार, मैं शुती गौतम, कहानियों के काफिले में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ आज मैं भारत पाक विभाजन त्रासिती पर अधारित एक कहानी प्रसुत करने जा रही हूँ जिसका नाम है सिक्का बदल गया और जिसे लिखा है किष्णा सुर्बती जी ने खदर की चादर उड़े हाथ में माला लिये शाहनी जब दलिया के किनारे पहुँची तो पौप फट रही थी दूर दूर आसमान के परदे पर लालिमा फैलती जा रही थी शाहनी ने कपड़े उतार कर एको रखे और श्रीराम श्रीराम करती पानी में हूली अंजली भरकर सुर्देवता को नमस्कार किया अपनी उनीदी आखों पर छीटे दिये और पानी से लिपट गई चनाप का पानी आज भी पहले साही सर्द था लहरें लहरों को चूम रही थी वदूर सामने काश्मीर की पहाडियों से बर्फ पिघल रहे थी उचल उचल आते पानी के भवरों से टकरा कर कगारें गिर रहे थे लेकिन दूर दूर तक बिछी रेट आज न जाने क्यों खामोश लगती थी शाहनी ने कपड़े पहने इधर उदर देखा कहीं किसी की परचाई तक न थी पर नीचे रेट में अगड़ित पाउं की निशान थे वह कुछ सहम से उठी आज इस प्रभात की मीटी निरवता में न जाने क्यों कुछ भयावना सा लग रहा है वह पिछले पचास वर्षों से यहां नहाती आ रही है कितना लंबार सा है शाहनी सोचती है एक दिन इसी दुनिया के किनारे पर वह दुलहिन बन कर उतरी थी और आज आज शाहाजी नहीं उसका वह पड़ा लिखा लड़का नहीं आज वह अकेली है शाहाजी की लंबी चौड़ी हवेली में अकेली है पर नहीं यह क्या सोच रही है वह सवेरे सवेरे अभी भी दुनियादारी से मन नहीं पिरा उसका शारी ने लंबी सास ली और श्री राम श्री राम कर की बाजरे के खेतों से होती घर की राह ली कहीं कहीं लिपे पुते आंगनों पर से धुआ उठा था तंटन बैलों की गंटिया बजुटती है फिर भी फिर भी कुछ बदा बदा सा लग रहा है जमी वाला कुवा भी आज नहीं चल रहा ये शाहाजी की असामिया है शाहाणी ने नजर उठाई ये मीलो फैले खेत अपने ही है भरी भराई नई फसल को देखकर शाहाणी किसी अपनत्तो के मोह में भीग गई ये सब शाहाजी की बरकतें है दूर दूर गाओं तक फैली हुई जमीने जमीनों में कुवें सब अपने है साल में तीन भसल जमीन तो सोना उगलती है शाहाणी कुवें की ओर बड़ी आवाज दी शेरे शेरे हसेना हसेना शेरा शाहनी का स्वर पैचानता है वह ना पैचानेगा अपनी मा जैना के मरने के बाद वह शाहनी के पास ही पलकर बढ़ा हुआ उसने पास पढ़ा गंडासा शटाले के धेर के नीचे सरका दिया हाथ में हुक्का पकड़ कर बोला ए हसेना सेना शाहनी के आवाज उसे कैसे हिला गई है अवितव सोच रहा था कि उस शाहनी की उची हवेली की अंधेरी कोठरी में पड़ी सोने चान्दी की संदूक्चियां उठा कर कि तभी सेरे शेरे शेरा गुस्से से भर गया किस पर निकाले अपना क्रोद शाहनी पर चीख कर बोला ए मर गई एब तेन्नू मौत दे हसेना आटे वाली कनाली एको रख जल्दी जल्दी बाहर निकलाई ए आईयां क्यों सुबह सुबह तरपना है अब तक शाहनी नजदीक पहुँच चुकी थी शेरे की तेजी सुन चुकी थी प्यार से बोली हसेना ये वक्त लड़ने का है वह पागल है तो तू ही जिग्रा कर लिया कर जिग्रा हसेना ने मान भरे स्वर में कहा शाहनी लड़का आखिर लड़का ही है कभी शेरे से भी पूछा है कि मुँ अंधेरे ही क्यों गालियां बरसाई हैं इसने शाहनी ने लाड़ से हसेना के पीट पराहत फेरा हसकर बोली पगली मुझे तो लड़के से बहु प्यारी है शेरे हाँ शाहनी मालूम होता है रात को कुलू वाल के लोग आये हैं यहां शाहनी ने गंभील स्वर में कहा शेरे ने जरा रुपकर घबरा कर कहा नहीं नहीं शाहनी शेरे के उत्तर की अंसुनी कर शाहनी जरा चिंतित स्वर से बोली जो कुछ भी हो रहा है अच्छा नहीं शेरे आज शाहाजी होते तो शायद कुछ बीच बचाव करते पर शानी कहते कहते रुप गई आज क्या हो रहा है शानी को लगा जैसे जी भर-भर आ रहा है शाह जी को बिछडे कई साल वीद गए पर आज कुछ पिघल रहा है शायद पिछली स्मतिया आसुओं को रोकनी के प्रैत्त में उसने हसैना की ओर देखा और हलके से हस पड़ी और शेरा सोच ही रहा है क्या कह रही है शानी आज आज शानी क्या कोई भी कुछ नहीं कर सकता यह होके रहेगा क्यों नहों हमारे भी भाई बंदों से सूध लेकर शाह जी सोने की बोरियां तोला करते थे प्रतिहिंशा की आग शेरे की आँखों में उतर आई गणासे की याद हो आई शानी की ओर देखा नहीं नहीं शेरा इन पिछले दिनों में 30-40 कतल कर चुका है पर वह ऐसा नीच नहीं सामने बैटी शानी नहीं शानी के हाथ उसकी आँखों में तैर गए वरसरदियों की रातें कभी-कभी शार जी की डाट खाके वह हवेली में पढ़ा रहता था और फिर लाल्टेन की रोशनी में वह देखता है शानी की ममता भरे हाथ दूद का कटोरा थामे हुए शेरे शेरे उट पी ले शेरे ने शानी के जुरियां पड़े मूखी और देखा तो शानी धीरे से मुस्कुरा रही थी शेरा बिचलित हो गया अकिर शानी ने क्या बिगाड़ा है हमारा शाहजी की बात शाहजी के साथ गई वह शाहनी को जरूर बचाएगा लेकिन कल रात वाला मुश्वरा वह कैसे मान गया था फिरोज की बाते सब कुछ ठीक हो जाएगा सामान बाट लिया जाएगा शानी चलो तो मैं घर तक छोड़ा हूँ शानी उट खड़ी होई किसी गहरी सोच में चलती हुई शानी के पीछे पीछे मजबूत कदम उठाता शेरा चल रहा है शंकित सा इधर उधर देखता जा रहा है अपने साथियों की बातें उसके कानों में गूँज रही है पर क्या होगा शाहनी को मार कर शाहनी? हाँ शेरे मगरवा कैसे कहे? शाहनी शाहनी ने सिर्फ उचा किया आसमान धुए से भर गया था शेरे? शेरा जानता है यहां आग है जबलपुर में आज आग लगनी थी लग गई शाहनी कुछ न कह सकी उसके नाते रिष्टे सब वहीं है हवेली आ गई शाहनी ने शून्य मन से ड्योणी में कदम रखा शेरा कब लोट गया उसे कुछ पता नहीं दुर्बल सी देह और अकेली बिना किसी सहारे के नजाने कब तक वहीं पड़ी रही शाहनी? दुपहर आई और चली गई हवेली खुली पड़ी है आज शाहनी नहीं उट पा रही जैसे उसका अधिकार आज सुएम ही उससे चूट रहा है शाहजी के घर की माल किन लेकिन नहीं आज मो नहीं हट रहा मालो पत्थर हो गई हो पड़े पड़े सांज हो गई पर उटने की बाद फिर भी नहीं सोच पा रही अचानक रसूली की आवाज सुनकर चौक उठी शाहनी शाहनी सुनो त्रकें आती है लेने त्रकें? शाहनी इसकी सिवा और कुछ न कह सकी हातों ने एक दूसरे को थाम लिया बात की बात में खबर गाउं भर में फैल गई बीबी ने अपने विक्रत कंट से कहा शाहनी आज तक कभी ऐसा ना हुआ न कभी सुना गजब हो गया अंधेरा पड़ गया शाहनी मूर्तिवत वहीं खड़ी रही नवाब बीबी ने इस नेय सनी उदासी से कहा शाहनी हमने तो कभी न सोचा था शाहनी क्या कहे कि उसी ने ऐसा सोचा था नीचे से पटबारी बेगू और जैलदार की बाच्चित सुनाई दी शाहनी समझी कि वक्त आन पहुँचा मशीन की तरह नीचे उत्री पड़्यों ने न लाग सकी किसी गहरी बहुत गहरी आवाज से पूछा कौन? कौन है वहाँ? कौन नहीं है आज वहाँ? सारा गाओं है जो उसके इशारे पर नाचता था कभी उसकी असामिया हैं जिने उसने अपनी नाते रिष्टों से कभी कम नहीं समझा लेकिन नहीं आज उसका कोई नहीं आजवा अकेली है या भीड की भीड उनमें कुलू वाल के जाट वह क्या सुबा ही नहीं समझ गही थी? बेगु पटवारी और मसीद के मुल्ला इसमाइल ने जाने क्या सोचा? शानी की निकट आखड़े हुए बेगु आज शानी की ओड देख नहीं पा रहा धीरे से जरा गलास साफ करती हुए कहा शानी रबनू एही मंजूर सी शानी के कदम डोल गए चकर आया और दिवार के साथ लग गए इसी दिन के लिए छोड़ गए थे शाजी उसे बेजान सी शानी की ओर देख कर बेगु सोच रहा है क्या गुजर रही है शानी पर मगर क्या हो सकता है सिक्का बदल गया है शानी का घर से निकलना छोटी सी बात नहीं गाउं का गाउं खड़ा है हवेली के दर्वाजे से लेकर उस दारे तक जिसे शाहा जी ने अपने पुत्र की शादी में बनवा दिया था तब से लेकर आज तक सब फैसले सब मश्विरे यहीं होते रहे हैं इस बड़ी हवेली को लूट लेने की बात भी यहीं सोची गई थी यह नहीं कि शाहनी कुछ न जानती हो वह जान कर भी अंजान बनी रही उसने कभी बैर नहीं जाना किसी का बुरा नहीं किया लेकिन बूरी शाहनी यह नहीं जानती किसी का बदल गया है देर हो रही थी थानेदर दाउत खां जरा अकड़ कर आ गया आया और ड्योणी पर खड़ी जड़ निरजीब छाया को देख कर ठटक गया वह शाहनी है जिसके शाहा जी उसके लिए दरिया के किनारे खे में लगवा दिया करते थे यह तो वही शाहनी है जिसने उसकी मंगेतर को सोने के कनफूल दिये थे मूँ दिखाई में अभी उसी दिन जब वह लीग के सिलसले में आया था तो उसने उदंडता से कहा था शाहनी भागोवाल मसीत बनेगी तीन सो रुपया देना पड़ेगा शाहनी ने अपने उसी सरल सबहाब से तीन सो रुपय दिये थे और आज शाहनी डियोडी से निकट जाकर बोला देड़ हो रही है शाहनी कुछ साथ रखना हो तो रख लो कुछ साथ बहांद लिया है सोना चांदी शाहनी आइसपुट स्वर से बोली सोना चांदी जरा ठहर कर साथगी से कहा सोना चांदी बच्चा वह सब तुम लोगों के लिए है मेरा सोना तो एक-एक जमीन में बिचा है डाउत कहां लजजित सा हो गया शाहनी तुम अकेली हो अपने पास कुछ होना जरूरी है कुछ नगदी ही रख लो वक्त का कुछ पता नहीं वक्त शाहनी अपनी गीली आँखों से हस पड़ी दाउत खां इससे अच्छा वक्त देखने के लिए क्या मैं जिन्दा रहूंगी किसी गहरी वेदना और त्रसकार से कह दिया शाहनी ने दाउत खां निरुत्तर है साहस कर बोला शाहनी कुछ नगदी जरूरी है नहीं बच्चा मुझे इस घर से शाहनी का गला रूंद गया नगदी प्यारी नहीं यहां की नगदी यहीं रहेगी शेरा आन खड़ा गुजरा कि हो नहो कुछ मा रहा है शाहनी से खां साहिव देर हो रही है शाहनी चौक पड़ी देर मेरे घर में मुझे देर आसूओं की भवर में न जाने कहां से बित्रो हो मड़ पड़ा मैं पुर्खों के इस बड़े घर की रानी और यह मेरे ही अन्न पर पले हुए नहीं यह सब कुछ नहीं ठीक है देर हो रही है पर नहीं शाहनी रो रोकर नहीं अपने लड़कडाते कदमों को समाल कर शाहनी ने तुपट्टे से आखे पोँची और ड्योणी से बाहर हो गई बड़ी बुडियां रो पड़ी किसी की तुलना हो सकती थी इसके साथ खुदा ने सब कुछ दिया था मगर मगर दिन बदले वक्त बदले शाहनी ने दुपट्टे से सिर ढापकर अपनी धुदली आखों में से हवेली को अंतिम बाहर देखा शाहाजी के मरने के बाद भी जिस कुल की अमानत को उसने सहेच कर रखा आज वह उसे धोका दे गई शाहनी ने दोनों हाथ जोड लिये यही अंतिम दवशन था यही अंतिम प्रणाम था शाहनी की आखें फिर कभी इस उची हवेली को ना देख पाईंगी प्यार ने जोर मारा सोचा एक बार घूम फिर कर पुरा घर क्यों न देखाई मैं जी छोटा हो रहा है पर जिनके सामने हमेशा बड़ी बनी रही है उनके सामने वज छोटी न होगी इतना ही ठीक है बस हो चुका सिर जुखाया ड्योणी के आगे कुल बदू की आखों से निकल कर कुछ बूदें चूप पड़ी शाहनी चल दी उचा सा भवन पीछे खड़ा रह गया दाउत खाँ, शेरा, पटवारी, जेलडार और छोटे बड़े बच्चे बूडे, मर्द, औरतें सब पीछे-पीछे ट्रकें अब तक भर चुकी थी शाहनी अपने को खीच रही थी गाउवालों के गलों में जैसे धूआ उट रहा है शेरे, खूनी शेरे का दिन तूट रहा है दाउत खाने आगे बढ़कर ट्रक का दरवाजा खोला शाहनी बढ़ी इसमाईल ने आगे बढ़कर भारी अवाज से कहा शाहनी कुछ कह जाओ तुम्हारे मूँ से निकली असीज जूट नहीं हो सकती और अपने साफे से आखों का पानी पूच लिया शाहनी ने उटती हुई हिचकी को रोक कर रुंधे रुंधे से कहा रब तुहानु सलामत रखे बच्चा खुशिया बक्षे वो छोटा सा जन समू रो दिया जराबी दिल में मैल नहीं शाहनी के और हम शाहनी को नहीं रख सके शेरे ने बढ़कर शाहनी के पाउँ चुए शाहनी कोई कुछ कर नहीं सका राज भी पलट गया शाहनी ने कांपता हुआ हाथ शेरे के सिर पर रखा और रुक रुक कर कहा तैनू भाग जगड चनना दाउद खा ने हाथ का संकेत किया कुछ बड़ी बुड़ियां शाहनी के गले लगी और ट्रक चल पड़ी अन्य जल उठ गया वा हवेली नई बैठक उच्या चौबारा बड़ा पसार एक एक करके घूम रहे हैं शाहनी की आँखों में कुछ पता नहीं ट्रक चल दिया है यहाँ वर्श्वय सोयम चल रही है आखें बरस रही है दाउद खा बिचलित होकर देख रहा है बुड़ी शाहनी को कहां जाईगी अवर शाहनी मन में मैल न लाना कुछ कर सकते तो उठा न रखते वक्त ही ऐसा है राज पलट गया है सिक्का बदल गया है रात को शाहनी जब कैंप में पहुँचकर जमीन पर पड़ी तो लेटे लेटे आहत मन से सोचा राज पलट गया है सिक्का क्या बतलेगा वह तो मैं वहीं छोड़ाई और शाहाजी की शाहनी की आँखें और भीगिली हो गई आसपास के हरे हरे खेतों से गिरे गाउं में रात खून बरसा रही थी शायद राज पलटा भी खा रहा था और सिक्का बदल रहा था शुकरिया तो यह थी कहानी सिक्का बदल गया ऐसी ही और रोचक कहानियों को सुनने के लिए आप कहानियों के काफिले से जुड़े रहिए और लोगबाद चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में यह बता सकते हैं कि हमें और कौन सी कहानी पढ़नी चाहिए जो आपको पसंद हो